खरगोन जिले के भारती किसान संग ने लागत के हिसाब से फसल का मुल्य नहीं मिलने की बात पर मौर्शा खुला और प्रधान मंत्री नरिन मोधी के नाम क्या पंसोपा हम आपको बता दे कि निमाड जिले में कम बारिश से फसलों के हालत बत से बत्तर होते जा रहे हैं ऐसे में लागत के हिसाब में फसल का भाव स्थीर है जबकि महगाई की मार लगातार बढ़ रही है ऐसे में जीले के किसानों ने मौर्चा खोला और वाहन रैली निकाल कर केंदर सरकार को अंदोलन की चेतावनी दी इस दोरान किसानों ने बताया कि समय रहते मांग नहीं मानी गई तो आगामी समय में उग्र अंदोलन के लिए बात धी होना पड़ेगा खरगाउन से जयनत कुपता की रिपोर्ट बड़ा अंदोलन किया जाएगा देश का अन्य दाता देश का प्रेट वालता है और देश का मुख्या वह तो नहीं सोच रहा है पर यहां के भी हमारे मुख्या है राजसवा सदक्श्य उनको भी सोचना चाहिए कि किसानों के विशे को लेकर संसद में उठाना चाहिए अगला कदम क्या होगा कि क्या होना है धरना प्रदसन या पूरा भारत जाम करना है एसी योजना केंदर बनाएगा और उसके साथ तो पूरा खरगोन जिला भी उसके साथ रहेगा क्या मुख्य मांगे क्या है यह कि लागत के आदार पर लाबकारी मुल्य मिलना चाहिए और प्लस उसके 25 परसें लाबान से जोड़ के किसानों को देना चाहिए अभी उसकी लागत ही निकल रही है अगर जीला मुख्यला पे जो आए हुआ है धरना प्रदर्शन इसमें कितने गाउं की किसान कितने संक्षा कितने संक्षा आए आज चार-पांच ही आर किसान अई उपसित हुए है और आगे अगर इस परकार की मांगे नहीं मानी गए तो लाखों किसान का गारेक्रम है जो कि हमारी जो यहां की समस्या है जिले में एक तो आवर्शा के कारण सुखा गोसित कराना चाहते हैं दूसरा लागत के आदार पर लापदारी मुल्ड की हमारी विशेश मांगे और इसमें भी लाबांस जोड़कर देना चाहिए यदि यह मांगे पूरी नहीं होती है तो 15 सितं करते हैं तो हम लोग 15 सितंबर के बाद हमारी जिले की बेठक लेकर और अंदोलन के लिए बात जया हुए अब तक आविदन दिया है आप लोगोंने कितना अभी हम लोगोंने बहुत बार क्लेक्टर मेडम से बाद भी की है और लिकित रूप में भी दिया गया है हमारे द्वारा लेकिन उसकार कोई सुनवाई नहीं की जा रही है वारती किसान संगतिदा मुझे तो है हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल स्व्व 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुलें कर दो कर दो कर दो कर दो